चाय के साथ अगर मट्ठी मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। चाय का मज़ा और भी ज़्यादा दुगना हो जाता है। बारिश झमाझम हो रही हो और फटाफट से गर्मा गर्म मट्ठी और चाय मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं क्रिस्पी, सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली मट्ठी। मट्ठी बनाना बहुत ज़्यादा आसान होता है। जब भी आपका मन हो तब आप इसको खा सकते हैं। तो इसमें मैंने क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल की हैं, चलिए देख लेते हैं। मैंने लिया है मैदा, सूजी, ऑयल, कसूरी मेथी, अजवाइन, लाल मिर्च और नमक। सूजी मैंने ली है दो स्पून के करीब और मैदा लिया है मैंने आधी कटोरी के करीब। थोड़ा सा मैदा मैंने बचा देना है। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने मैदा और सूजी को एक में ही मिला दिया है। अजवाइन, लाल मिर्च का पाउडर, नमक और कसूरी मेथी सारी चीज़ों को डाल देंगे। कसूरी मेथी को जितना आप हो सके उतना बारीक हाथों से क्रश करके डालेंगे तो वो बेलते वक्त बिल्कुल भी नहीं निकलेंगी। कभी-कभी क्या होता है कि इसके टुकड़े बड़े होते हैं, या तो वो तलते वक्त निकल जाते हैं या तो वो बेलते वक्त निकल जाते हैं। तो इस तरीके से हाथों से क्रश करके मैंने अजवाइन और कसूरी मेथी को डाल दिया है। साथ में मैंने डाल दिया है कुकिंग ऑयल और सख्त डो लगा करके रेडी कर लेंगे। पहले सारी चीज़ों को हाथों से मिक्स कर देंगे। ऑयल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। इस तरीके से आप अगर लड्डू बना रहे हैं और मैदे का अच्छी तरीके से लड्डू बन जाता है तो इतना मोवन काफ़ी है। बहुत ज़्यादा मोवन वाले भी अगर जो आप डाल देंगे तो वो बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाते हैं, क्रिस्पी बिल्कुल भी नहीं हो पाते हैं। थोड़ा कम ही मोवन का इस्तेमाल करिएगा। थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके सख्त डो लगा करके रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हो डो मैंने लगा करके रेडी कर लिया है। बहुत ज़्यादा सख्त नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। आधे घंटे के लिए कपड़े से ढक करके इसको रेस्ट देंगे। को कटोरी में जो ऑयल बचा था उसमें मैंने थोड़ा सा मैदा डाल करके इसके एक घोल तरीके से बना लेना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। तो इस तरीके से बैटर बन करके रेडी हो चुका है। आटे को डोल मैदा अच्छे से सेट हो चुका है। चकले पे इसको अच्छी तरीके से हाथों से मसल लेंगे। कई बार ऐसा होता है जब हम डो लगा करके रखते हैं तो वो नमक अच्छे से पूरे में मिक्स नहीं हो पाता है। तो एक बार आटे को ज़रूर हाथों से मसल लिया करें ताकि जो भी नमक मसाले वो आटे में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो छोटे-छोटे से मैंने पेड़े बना लेने हैं। बहुत बड़ा पेड़ा नहीं बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा छोटा बनाना है। इतना बनाना है कि अच्छे से छोटा सा राउंड शेप आ जाए। तो मैंने छोटे-छोटे से पेड़े बना करके रेडी कर लिए हैं और इसको चकले पे थोड़ा सा ऑयल लगा करके अच्छे से इसको बेल लेना है। आप चाहें तो मन चाहा शेप भी दे सकते हैं। तो मैंने बहुत ना ही पतला और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा, इस तरीके से हल्का थोड़ा सा मोटा बेल लिया है और आप चाहें साइज़ भी अपने हिसाब से कम, छोटा या बड़ा कर सकते हैं, अपने जिस हिसाब से आपको पसंद हो। तो जो मैंने मैदे में और मैदे ऑयल का घोल बनाया था उसको मैंने अच्छी तरीके से स्पून से इस पर स्प्रेड कर देना है और इसको समोसे के तरीके से फोल्ड कर देना है। इसी तरीके से मैंने सारे मट्ठी बना करके रेडी कर ली है। कुकिंग ऑयल मैंने चढ़ा दिया है। बहुत हॉट ऑयल में इनको बिल्कुल भी फ्राई ना करें, हल्का सा गुनगुना ऑयल हो उसमें आप इनको सारे के सारे एक साथ डाल दें। जितने ज़्यादा, जितना ठंडे तेल में ये डलते हैं उतनी ही ज़्यादा इनकी लेयर अच्छे से खुल जाती हैं। तो देख सकते हो आप, मैंने आधी मट्ठी डाल दी है और इसको हल्के हल्के स्पैचुला से चला रही हूँ। बिल्कुल भी हार्ड हाथ से ना चलाएं और थोड़ी देर के लिए इनको वैसा ही छोड़ दें। जो भी लेयर्स होंगी वो अच्छे से खुल जाती हैं और क्रिस्पी हो जाती हैं। तो लेयर्स खुलना स्टार्ट हो गई हैं, मट्ठी थोड़ी थोड़ी सी फूलना भी स्टार्ट हो गई हैं। देख सकते हो आप, बहुत ही जल्दी आप बन कर रेडी हो जाती हैं। जब भी आपको मेहमान आ जाएं और कुछ भी समझ ना आए कि आप उनको क्या दें, तो मैदा रखा है तो फटाफट से ये मट्ठी बना करके उनके सामने पेश करिए। वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे और आपसे रेसिपी पूछेंगे। तो फटाफट से मट्ठी बन कर के रेडी हो चुकी हैं। मैं इनको निकाल लेती हूँ। एयर टाइट कंटेनर में ठंडी होने के बाद ही रखिए। अगर जो आप गरम गरम में ही मट्ठी रख देते हैं तो बाद में वो पसीज जाती हैं और सॉफ्ट हो जाती हैं। मैंने कई बार ऐसा किया है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आप भी बिल्कुल भी ये गलती मत करिएगा। तो मट्ठी बन कर के रेडी हो चुकी हैं। मैं अभी आपको पास से दिखाती हूँ कितनी बढ़िया लेयर्स खुल चुकी हैं और खस्ता मट्ठी बन कर के रेडी हो चुकी है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर।